नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं तुला लग्न के बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को लेकर। अब तक हमारी बातचीत मेष लग्न से लेकर कन्या लग्न पर्यंत बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को लेकर के हो चुकी है। प्रिय दर्शकों, तुला लग्न में मंगल सर्वथा कारक नहीं है। मंगल है अग्नि तत्व के और ये लग्न है वायु तत्व का। शुक्र और मंगल आपस में नैसर्गिक शत्रु नहीं हैं और इस लग्न में मंगल सप्तम और धन भाव के स्वामी होते हैं। कुंडली में मंगल यदि किसी अच्छे भाव में पड़े हों तो निश्चय ही इन्हें हम सर्वथा अकारक मानकर इनका फल कथन बुरा होगा ऐसा नहीं कह सकते, वरन ऐसा कहेंगे कि यदि कुंडली के किसी अच्छे भाव से इनका संबंध हो जाए तो निश्चय ही ये श्रेष्ठ फलदायी बन जाएंगे। तो आइए देखते हैं तुला लग्न में मंगल का प्रभाव कैसा होने वाला है। कार्यक्रम प्रारंभ करूं उससे पूर्व कल आप सबों से मैंने पूछा था कि जन्म कुंडली में शनि और मंगल एक साथ कहीं बैठे हों, जन्म कुंडली में शनि और मंगल एक साथ बैठे हों तो किसके बल में अधिक वृद्धि हो जाएगी, बल वृद्धि योग क्या कौन किसके साथ यहां पर होगा। और लगभग आप सभी दर्शकों ने सही जवाब दिया कि मंगल के बल में वृद्धि हो जाएगी। प्रिय दर्शकों, कुछ दर्शकों ने कहा कि लाल किताब में ऐसा लिखा है कि शनि का बल बढ़ेगा अगर शनि और मंगल साथ हो, लेकिन यहां पर मैं बता दूं कि कलयुग में पराशर ऋषि का मत सबसे ज्यादा मान्य है और उनकी बताई बातें मानव जीवन पर साफ-साफ लागू होते दिखाई पड़ती है। तो हम इसी बात को मानकर चलेंगे कि शनि और मंगल की युति हो तो मंगल के बल में ही वृद्धि होगी। अब आइए देखते हैं तुला लग्न के बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को लेकर। अगर आप तुला लग्न के हैं तो अपनी जन्म कुंडली को खोल लीजिए। लग्न में ही यदि मंगल बैठे हों तो तुला लग्न है कैसा लग्न? तराजू, बैलेंस करने वाला लग्न, ऐसा लग्न जिसमें अभिनय के सर्वाधिक श्रेष्ठतम गुण, ऐसा लग्न जिस लग्न के जातक मुस्कान से ही जग जीत लेते हैं। इस लग्न के जातक इसीलिए फिल्म लाइन, अभिनय के क्षेत्र में, राजनीति में सबसे ज्यादा सफल होते पाए गए हैं। सुख ऐश्वर्य इनके जीवन काल में बहुतायत बड़ी मात्रा में पाई जाती है। और देखा जाए तो इस लग्न के लोग उस उच्च क्वालिटी के अभिनय करने वाले होते हैं कि सामने वाले से ईर्ष्या भी करें तो चेहरे पर उसे परिलक्षित नहीं होने देते। जबकि आम परिस्थितियों में देखा जाए तो इस लग्न के लोग ईर्ष्या करने वाले होते हैं। क्रोध भी इन्हें आता है, गुस्सा जल्दी आ जाए तो भी अपने अंदर दबा कर रखते हैं। सामंजस्य का गुण, बैलेंस का गुण अगर सीखना है तो सिर्फ इस लग्न के जातकों से सीखा जाना चाहिए। लेकिन यदि लग्नगत मंगल बैठ जाए तो खेल बिगाड़ देंगे। क्यों? क्योंकि मंगल है तेज और मंगल है पराक्रम, मंगल है ओज, मंगल है क्रोध, और ये लग्न में जाकर के बैठ जाए तो छुपा नहीं सकेंगे आप। कहीं ना कहीं आपका क्रोध आपकी जल्दबाजिता, आपका अधैर्यपन सब दिखाई पड़ने लगेगा और यहां ये एक समस्या खड़ी हो जाएगी कि ऐसे जातक ज्ञानवान थे, बुद्धिमान थे, सब मिला के चलते थे, लेकिन मंगल के एकमात्र लग्न में हो जाने के चलते क्रोध बहुत जल्दी आएगी, बहुत जल्दी किसी चीज का आनन फानन में निर्णय ले लेंगे और यहीं पर नुकसान की संभावना बन जाएगी। मैं बता दूं कि अगर लग्न में बैठे हैं मंगल और शुक्र के साथ इनकी तात्कालिक मैत्री नहीं है तब तो समस्या होगी, लेकिन अगर तात्कालिक मैत्री हो तो फिर श्रेष्ठ। किसी भी व्यक्ति के जीवन काल में उसके व्यक्तित्व को समझने के लिए हमेशा सप्तम भाव का भी विचार होना चाहिए, क्योंकि सप्तम भाव में बैठे ग्रह सदैव लग्न को देखते हैं। बाकी के और भी कुछ भावों से, जैसे कुछ विशेष ग्रह अपनी दृष्टियों के कारण लग्न को देख सकते हैं, लेकिन यहां बैठा ग्रह लग्न को ही देखेगा। उस अवस्था में आपको बता दूं कि सप्तम भाव का विशेष संबंध लग्न से बन जाता है और सप्तमेश जाकर के लग्न में बैठे हैं, जातक को उच्च कोटि का वणिक व्यापारी बना देंगे, बुद्धिमान बना देंगे। लेकिन अगर नैसर्गिक शत्रु, तात्कालिक शत्रुता अगर वो शुक्र के साथ रख ले तो फिर समस्या हो जाएगी। जातक अपने जल्दबाजी पने के चलते अपने व्यापार में धोखा खाएगा, नुकसान उठाएगा, दाम्पत्य जीवन खराब करेगा, पत्नी के साथ मतभेद होगा, क्योंकि पत्नी का स्वभाव भी चिड़चिड़ा और जिद्दी होने वाला है। अब यहां बैठे मंगल अपनी चौथी उच्च दृष्टि से सुख भाव को देखेंगे और सुख भाव को देखेंगे तो सीधी सी बात है कि मैंने क्या कहा कि तुला लग्न का जो जातक है ऐश्वर्य के मामले में सर्वोपरि है, सर्वोपरि है। कहने कह सकते हैं कि इस लग्न के जातकों के, के ऊपर लक्ष्मी कुछ विशेष ही, मां लक्ष्मी कुछ विशेष ही प्रसन्न होती हैं। तो सीधी सी बात है कि मंगल की चौथी उच्च दृष्टि जातक के जीवन काल में भूमि, भवन, वाहन का सुख बड़ी मात्रा में प्रदान कर देने वाला है। ये मंगल क्या, मंगल की सप्तम दृष्टि अपनी ही राशि पर पड़ेगी और अपनी राशि पर पड़ने के लिए ये व्यापार और दाम्पत्य जीवन दोनों में ही सुखद स्थिति ले आएगा। लेकिन फिर भी कहूंगा, लग्नगत मंगल यहां पर बैठे हैं सो कुंडली मिलाकर के विवाह करिए, क्योंकि आप मांगलिक हैं और बिना कुंडली मिलाए विवाह करना उचित नहीं है। यहां मैं आपको बता दूं कि तुला लग्न के जातक, अब चूंकि लग्न में मंगल, वैसे तो तुला लग्न के जातक उच्च कोटि के प्रेमी होते हैं, हाँ कई बार इनके प्रेम में अवसरवादिता होती है, क्योंकि मैंने कहा ना कि ये बैलेंस करना बहुत बेहतर जानते हैं, ये अभिनय करना बहुत ज-, अच्छा जानते हैं, तो अपने हित को समझ करके ही ये प्रेम करते हैं। हाँ, इसमें ये कोई संशय नहीं कि ये प्रेमी भी बहुत उच्च कोटि के होते हैं, लेकिन अगर लग्नगत मंगल हो जाए तो उस अवस्था में ये जातक प्रेम भी अपने हितों को ध्यान में रख करके करेंगे।
और कई बार अपनी इसी सोच के कारण इन्हें प्रेम में असफलता का मुंह देखना पड़ेगा। इसी कारण कई बार लोग भांप जाएंगे इन्हें और फिर इन पर विश्वास नहीं करेंगे। अतः अगर लग्न में मंगल बैठे हैं तो मैं पहले से सावधान करना चाहूंगा कि अपने ऊपर कंट्रोल रखिए, धैर्य का गुण अपने अंदर बड़ी मात्रा में ले आइए, क्योंकि अधैर्यता ही आपको सबसे ज्यादा नुकसान करने वाली है। यहां बैठे मंगल अपनी आठवीं दृष्टि से अष्टम स्थान को देखेंगे, शुक्र की राशि में बैठ करके शुक्र की ही राशि को देखेंगे, और जैसा कि मैंने कहा शुक्र के साथ अगर तात्कालिक मित्रता बन जाए तो अष्टम स्थान को वो नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, लेकिन अगर तात्कालिक मित्रता न बनती हो और यहां पर इस भाव में राहु इत्यादि शनि कोई बैठे हों तो फिर समस्या स्वास्थ्य से संबंधित शुरू हो जाएगी, चोट चपेट एक्सीडेंट की घटनाओं को वृद्धि दे देंगे। हालांकि अगर शनि बैठते हैं तो आयु की वृद्धि यहां कर रहे होंगे, क्योंकि इस लग्न में सर्वथा वो कारक होने वाले हैं, लेकिन मंगल की एकमात्र दृष्टि पड़ जाने के कारण ऑपरेशन इत्यादि घटनाओं को वो अंजाम दिलवा देंगे। धन भाव में आ जाइए, यदि सप्तमेश जाकर के धन भाव में बैठ जाएं, हालांकि ये छठवें आठवें का संबंध होगा, लेकिन उससे कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि अपनी ही राशि में जाकर के बैठे हैं, तो तुला लग्न और धन भाव में जाकर के बैठ गए सप्तम स्थान के मालिक, अतः जातक अपने व्यापार से, अपने व्यापार से खूब धन अर्जित करेगा, पैतृक संपत्ति उसे प्राप्त होगी। और ऐसा जातक अगर थोड़ा बुद्धिमान हुआ तो अपने पैतृक संपत्ति को सही दिशा में व्यवस्थित करके लगा करके और बुलंदियों को छू लेगा, क्योंकि यहां बैठे मंगल स्वगृही हैं और व्यापार में वो श्रेष्ठ सफलता दिला सकते हैं। पैतृक संपत्ति का भाव है, जातक थोड़ा क्रोधी थोड़ा उग्र जरूर हो सकता है, पुरुष की कुंडली है तो दाहिनी आंख से संबंधित समस्या हो सकती है, लेकिन मैं कहूंगा कि ऐसा जातक अगर थोड़ा सा निर्णय उचित लेने वाला हो, सोच समझ करके लेने वाला हो, विचारवान हो, और वो की होने की संभावना बहुत ज्यादा है, क्योंकि तुला लग्न के लोग अपने हित को खूब अच्छे से पहचानते हैं, तो अगर वो विचारवान हो तो अपने धन को सही दिशा में लगाएगा और उस धन से बुलंदी को छुएगा। यहां बैठे मंगल अपनी चौथी शत्रु दृष्टि से शनि की राशि को देखेंगे, और यहां पर आपको मैं बता दूं कि शनि को देखने, शनि की राशि को देखने के, माफ करिएगा, शनि की राशि को देखेंगे और शनि की राशि को देखने के कारण कई बार संतान से संबंधित समस्या, ज्ञान से संबंधित समस्या, इनमें विच्छेद उत्पन्न करा देंगे, यानी समस्या यहां पर आ सकती है। जातक, मैंने शुरुआत में ही क्या कहा था कि अगर सही निर्णय लेने वाला हो तो नुकसान नहीं होगा, क्योंकि ये ज्ञान का घर है और धन भाव में बैठे मंगल की चौथी दृष्टि ज्ञान भाव पर पड़ेगी। जातक अपने गलत निर्णयों से ही अपनी पैतृक संपत्ति को बर्बाद कर सकता है। क्यों कर सकता है? क्योंकि यहां बैठे मंगल अष्टम भाव को भी देख रहे होंगे। मंगल यहां स्वगृही हैं, मंगल यहां पर स्वगृही हैं, लेकिन चूंकि इस लग्न में मैं पूर्व में बताया हूं कि सर्वथा कारक नहीं है, इस बात का हमेशा ख्याल रखना है, लेकिन चूंकि धन भाव में बैठे हैं, अपनी राशि में बैठे हैं, अष्टम स्थान कॉमन सेंस का भी घर है, कॉमन सेंस यानी चंद्रमा जातक की कुंडली में सही हो, सूर्य ठीक हो तो जातक निर्णय लेने में फिर गलत नहीं होगा। और अगर ये दोनों ग्रह ठीक हैं तो मैं कहूंगा कि कम से कम अपने ज्ञान से अपने धन को बढ़ाने वाला होगा। जातक की संतति विलंब से हो, लेकिन जातक की बात को समझने वाली, हालांकि जातक की संतति के साथ कुछ मतभेद तो होगा, वो देर सबेर आगे चल करके दिखाई पड़ेगा कि जातक की संतति के साथ मतभेद की स्थिति आएगी, लेकिन इसमें कोई संशय नहीं कि जातक की संतति नाम करने वाली होगी। यहां बैठे मंगल की दृष्टि, सातवीं दृष्टि अष्टम और आठवीं दृष्टि भाग्य भाव पर पड़ेगी, तो धन भाव में अपनी राशि में बैठ करके अष्टम को देखेंगे तो जातक तंत्र मंत्र इत्यादि क्षेत्रों से, आध्यात्म के क्षेत्रों से, जमीन से खूब कमा सकता है, पैसा अर्जित कर सकता है। ऐसा जातक अगर इसके पास प्रॉपर्टी हो तो प्रॉपर्टी का ही काम करके, कंस्ट्रक्शन करके जबरदस्त लाभ कमा सकता है। भाग्य भाव पर मंगल की दृष्टि होने के कारण यह जातक को उच्च कोटि के bhagywan बना देंगे और जातक श्रेष्ठ भाग्योदय, क्योंकि ये राशि भी जो है वायु तत्व की राशि है, मंगल है अग्नि तत्व के, उनकी आठवीं दृष्टि यहां पढ़ करके धन धान्य से, भाग्य से पूरित कर देगी। आ जाइए पराक्रम भाव में, मित्र गुरु की राशि में आकर के बैठे हैं मंगल और वो सप्तमेश होकर के बैठे हैं अपने ही घर से नवम पंचम, अपनी मूल त्रिकोण राशि से नवम पंचम का संबंध बनाएंगे। यहां बैठे मंगल भाग्य भाव पर अपनी दृष्टि और कर्म भाव पर और साथ ही साथ षष्ठम भाव पर अपनी दृष्टि डालने वाले हैं। चूंकि पराक्रम भाव में वो कारक होते हैं और गुरु की राशि में बैठे हैं, उस अवस्था में ये मंगल जातक को उच्च कोटि का पराक्रमी बना देगा। ये जातक अब सुंदर है, क्योंकि तुला लग्न है तो सुंदर है, सामंजस्य करता है और वक्त पड़ने पर पराक्रम भी जबरदस्त करेगा और अपने जबरदस्त पराक्रम के कारण ही जीवन काल में सफलता प्राप्त करने वाला है। क्योंकि यहां बैठे मंगल षष्ठम भाव को देखेंगे, बार बार बताऊंगा जब तक मंगल समाप्त नहीं हो जाते आप लोगों को रटवा देना चाहता हूं, क्योंकि ये मेरा अनुभव है और मैं कई लोगों की कुंडलियों में रोज देखता हूं। तो रट लीजिए कि मंगल की दृष्टि यहां पर पड़ रही है, अतः धन देना नहीं है, जब भी ऋण देंगे डूबेगा, परेशानी में पड़ जाएंगे। सो धन देने से बचिए, चाहे वो अपने पिता को भी क्यों न देना पड़े। पिता को भी देना है तो इसलिए दीजिए कि मुझे नहीं चाहिए। अब इससे बड़ा उदाहरण कोई नहीं हो सकता। तो यहां बैठे मंगल भाग्य भाव को देखेंगे, भाग्य की वृद्धि करते रहेंगे, अपने पराक्रम से जातक भाग्य की वृद्धि करेगा। सप्तमेश जाकर के व्यापार पराक्रम में बैठे हैं तो जातक व्यापार से, अपने पत्नी के सहयोग से, अपने पराक्रम से अपना विकास कर लेगा। कर्म भाव पर दृष्टि, हालांकि नीच दृष्टि है यह मंगल की, लेकिन इससे कोई दिक्कत नहीं। अगर यहां पर मंगल की दृष्टि पड़ रही है तो निश्चय ही काम में थोड़ी परेशानी होगी, आपके कार्य में रुकावट उत्पन्न होंगे, कार्य में बाधा उत्पन्न। आपको यह शिकायत हमेशा रहेगी कि मैं जितना मेहनत करता हूं, जितना प्रयत्न करता हूं, मेरे प्रयत्नों के अनुकूल मुझे फल प्राप्त नहीं होता। इस बात की शिकायत आपको सदैव रहेगी। लेकिन मैं फिर भी कहूंगा कि यहां पर मंगल दिग्बली भी होते हैं, अतः परेशानी पहले देकर के बाद में सफलता दिला देंगे। आ जाइए कुंडली के सुख भाव में चतुर्थ स्थान में तुला लग्न में यहां बैठे मंगल रुचक नामक महापुरुष योग का निर्माण कर देंगे और निश्चय ही ये श्रेष्ठ लाभ देने वाले होंगे। सप्तमेश और धनेश होकर के जाकर के सुख भाव में बैठे हैं, जातक को जीवन पर्यंत व्यापार से धन और सुख की पूर्ति कराते रहने वाले होंगे। यहां बैठे मंगल अपनी सातवीं दृष्टि से कर्म स्थान को, आठवीं से आय को और चौथी दृष्टि से व्यापार और पत्नी के भाव को देखेंगे। जातक जन्म लग्न से मांगलिक है, उच्च राशि में होने के बावजूद मंगल कोई दोष यहां नहीं। शास्त्र में कई बार लोगों ने कहा कि मंगल को दोष कहा गया, वो एक सूत्र दिया हुआ है कि अगर न मिलाकर के विवाह किया जाए तब ये दोष बन जाएगा, अन्यथा ये दोष नहीं, क्योंकि जितने भी मंगल से प्रभावित लोग हैं वो कहीं ना कहीं ज्यादा उच्च पदस्थ और श्रेष्ठ पदों पर पहुंचे हुए हैं। क्योंकि आप बार बार सुन रहे हैं मेरे मुंह से कि मंगल है तेज, मंगल है क्षमता, मंगल है पराक्रम। यहां बैठे मंगल उच्च राशि में बैठे हैं और वो भी अग्नि तत्व के हैं, तो जातक के अंदर क्रोध की भावना कुछ मामलों में होगी। कई बार घर में कलह जातक के कारण होगा। हालांकि ये जातक अपने जीवन काल में अपने पिता और अपने खानदान से ऊपर उठ करके धन अर्जित करेगा, इसमें कोई संशय नहीं, लेकिन कई बार जातक की माता का स्वास्थ्य खराब हो सकता है, पत्नी के साथ कलह की स्थिति, मतभेद हो सकती है, लेकिन जातक की पत्नी जिद्दी और गुस्सैल होने के बावजूद जातक का साथ देने वाली होगी और पत्नी के आने के बाद जातक के जीवन काल में श्रेष्ठ विकास हो सकेगा। मंगल की दसवीं दृष्टि कर्म भाव पर पड़ रही है, नीच की दृष्टि है, लेकिन इसके बावजूद कहूंगा कि यहां पर वो दिग्बली होते हैं, अतः परेशानी पहले करके बाद में सफलता दे देंगे। मंगल की आठवीं दृष्टि आय भाव पर है और अग्नि तत्वीय गुरु की सूर्य की राशि पर है, और सो मैं बता दूं कि जीवन काल में धन की कमी नहीं होने देंगे। जैसा कि मैंने कहा, कार्य क्षेत्र में परेशानी तो होगी, लेकिन बाद में आय होगी और खूब आय होगी। आगे बढ़ जाइए, आ जाइए कुंडली के पंचम स्थान में। सप्तमेश आकर के बैठ जाएं पंचम स्थान में। अब यहां पर आपको ध्यान रखना है कि ये शत्रु राशि में स्थित हैं और शनि के साथ अगर तात्कालिक शत्रुता हो जाती है तो उस अवस्था में जातक को ज्ञान से, जातक को संतान से, जातक को बुद्धि से दूर कर देंगे, परेशान कर देंगे। जातक अपने जल्दबाजी वाले निर्णय से, जातक अपने क्रोध से और जातक अपनी विवेक शून्यता से अपने आप को नुकसान कर लेगा। क्यों? क्योंकि यहां बैठे मंगल की चौथी दृष्टि पड़ेगी कॉमन सेंस अष्टम भाव पर, आय पर और व्यय पर। धनेश हैं, सप्तमेश हैं, ज्ञान भाव में बैठकर पहले देखेंगे अष्टम को, एकादश को और द्वादश को। शनि के घर में बैठे हैं, अति शत्रु होकर के बैठे हैं। अब अगर शनि के साथ तात्कालिक मैत्री न हो तो अति शत्रु हुए, तात्कालिक मैत्री है तब ज्यादा डरने की जरूरत नहीं, परेशानी तो तब भी करेंगे, जातक की संतान के साथ संबंध खराब कराएंगे, ज्ञान में समस्या उत्पन्न होगी, परेशानी होगी, लेकिन चूंकि समभावस्थ हो जाने के चलते तात्कालिक मित्रता होने के कारण समभावस्थ होंगे, समभावस्थ हो जाने की अवस्था में ये इतना नुकसान नहीं करेंगे। जातक को परेशानी तो आएगी, लेकिन आय भाव पर दृष्टि है, अतः आय होगा। क्यों? क्योंकि व्यय भी जातक के खूब होंगे, लेकिन व्यय भी अगर देखा जाए तो समभावस्थ होकर के बैठे हो तो गलत मद में नहीं, लेकिन समभावस्थ नहीं है तो पैसे फिर फंसेंगे, परेशानियां उत्पन्न होंगी। काम कहीं करने गया जातक, काम कराया लगाया, फंस गए पैसे, बिना लगाने के बाद लौटा करके भी नहीं कुछ आएगा, यानी यहां पर समस्या उत्पन्न होते दिखाई पड़ रही है। तो यह ध्यान रखना है कि अगर यहां पर बैठे हुए हैं कुंडली में शनि मंगल और शनि के साथ उनकी तात्कालिक मैत्री नहीं, तब आपको नुकसान है। चूंकि यहां बैठे मंगल की चौथी दृष्टि अष्टम स्थान पर पड़ेगी और वो खुद कमजोर हो रहे हैं, अष्टम को देख करके नुकसान पहुंचाने का प्रयत्न करेंगे और उस अवस्था में चोट चपेट एक्सीडेंट की घटनाओं को बढ़ाएंगे। मैंने कहा कि जल्दबाजी में गलत निर्णय, जातक की छठी इंद्रिय जिसको कहते हैं कॉमन सेंस, सही निर्णय न ले पाने के कारण जातक को नुकसान पहुंचा देगी। आ जाइए कुंडली के षष्ठम स्थान में, यह ऋण का भाव है और यहां तो आपको पता ही होगा, मैं बार-बार कहूंगा कि यहां पर अगर मंगल आपकी कुंडली में बैठे हैं तो ऋण लेने से बचने का प्रयास करना उचित होगा। आपको ऋण लेना भी नहीं है, देना तो सपने में भी नहीं है, लेने से भी बचिए। क्यों? क्योंकि आप वैसे तो तुला लग्न के हैं, व्यापारी हैं, उच्च कोटि के व्यापारी हैं, व्यापार के मामले में आपको कोई पीछे नहीं कर सकता, लेकिन यहां बैठे मंगल लग्न को भी देख रहे हैं, अतः आपके अंदर अधैर्य ला देंगे, धैर्य में कमी ला देंगे। अब चूंकि वो धनेश होकर के ऋण भाव में बैठे हैं, सप्तमेश होकर के, तो जातक अपने धन को या ऋण लेकर के व्यापार में लगाएगा। मंगल की दृष्टि लग्न पर है, व्यय पर है, तो व्यय कर देगा, पैसे को नुकसान पहुंचा देगा और फिर बाद में उसके खुद के धन को बेचने की नौबत आ जाएगी। चूंकि मंगल की चौथी दृष्टि भाग्य भाव पर भी है, लेकिन मैं फिर भी आगाह करूंगा कि मंगल षष्ठम स्थान में होते तो कारक हैं, इसलिए ऋण लेने की बात बार-बार कही जाती है, लेकिन यहां बैठे मंगल लग्न को देख रहे हैं और उस अवस्था में अगर आपके अंदर धैर्य की कमी हो रही है तो ऋण से बच लेना ही आपके लिए श्रेष्ठ है। बता दूं कि यहां बैठे मंगल आपको शत्रुहंता बना देंगे, उच्च कोटि का शत्रुओं पर विजय पाने वाले बनाएंगे। आम बुरी से बुरी परिस्थितियों से लोग, लोग जहां घबराते होंगे वहां से भी आप कुछ निकाल लेने में महारत हासिल करने वाले हैं। कोई भी विवादित जमीन हो, विवादित काम हो, वो काम करके आप सफलता हासिल कर लेंगे, जबकि आपका यह मुख्य स्वरूप नहीं है। आपका काम विवाद में पड़ना नहीं है, आपका काम है शांति से काम करना। लेकिन यहां पर बैठे मंगल विवाद से भी आपको जीत दिला देंगे। चूंकि उनकी चौथी दृष्टि भाग्य भाव पर पड़ेगी तो भाग्य को वो सपोर्ट करेंगे, भाग्य के साथ संबंध, भाग्य का संबंध बना देंगे आपके साथ, और साथ ही साथ व्यय भाव पर दृष्टि पड़ रही है तो जैसा कि मैंने कहा, अगर ऋण ले लेते हैं तो ऋण में ही पैसे भरते भरते तबाह हो जाएंगे। सो ऋण लेने से बचना श्रेष्ठ होगा। लग्न पर दृष्टि है सो जातक के अंदर क्रोध की मात्रा भर देंगे, चिड़चिड़ापन भर देंगे, जिद्दपना भर देंगे। यहां पर बैठे मंगल भी रुचक राजयोग बनाएंगे, यानी तुला लग्न में मंगल चतुर्थ भाव में भी होंगे तो रुचक राजयोग, सप्तम भाव में भी होंगे तो रुचक राजयोग बन जाएगा। निश्चय ही ये श्रेष्ठ कोटि का राजयोग है। और मंगल यहां पर बैठकर लग्न पर अपनी दृष्टि, कर्म पर अपनी दृष्टि और धन पर अपनी दृष्टि डालेंगे। जातक को जीवन काल में कर्म से संबंधित, धन से व्यक्तित्व से संबंधित और धन से संबंधित कभी कमी नहीं आएगी। जातक जो चाहेगा उसे सदैव परिपूर्ण कराने वाले होंगे। चूंकि मंगल यहां पर बैठ करके अपनी नीच दृष्टि कर्म स्थान पर डालेंगे, सो कार्य क्षेत्र में शुरुआत में परेशानी थोड़ी आएगी, समस्या आएगी, लेकिन मैं यहां बता दूं कि समस्या से घबराइएगा मत, डरिएगा मत और रुकिएगा मत। अगर आप रुके नहीं तो फिर ये रुचक राजयोग जीवन काल में हर सुख देने वाला होगा। पत्नी का सम्मान कीजिएगा, स्त्री का सम्मान कीजिएगा, छोटे भाई का सम्मान कीजिएगा और फिर देखिए ये मंगल आपको हर सुख दे देंगे। यहां बैठे मंगल लग्न पर अपनी दृष्टि डालेंगे, सो आपके अंदर क्रोध की मात्रा भर देंगे, जिद्द की मात्रा भर देंगे, धैर्य में कमी लाएंगे, परंतु प्रयास कीजिए कि धैर्य बना करके चलिए। कोई भी निर्णय लेने से पहले सोच लीजिए और सोच समझ करके निर्णय लेंगे तो नुकसान नहीं होगा। मंगल धन भाव को देखेंगे, अपनी ही राशि में बैठ करके अपनी राशि को, सो आप अपने व्यापार से अपने पैतृक संपत्ति को व्यापार में इस्तेमाल कीजिए और उसी संपत्ति से जीवन काल में बुलंदी छू लीजिए। आ जाइए कुंडली के अष्टम स्थान में। यहां बैठे मंगल अष्टम स्थान में बैठ करके व्रण, घाव, फोड़ा, फुंसी, घाव, जल जाना इत्यादि घटनाओं को अंजाम देने का काम करते हैं। यहां बैठ करके अपनी चौथी दृष्टि से आय, धन और पराक्रम को वो देखते हैं। चूंकि उनकी दृष्टियां जहां जहां पड़ रही हैं वो बहुत श्रेष्ठ भाव है। यहां पर बैठे मंगल अपनी तीनों दृष्टियों से जबरदस्त लाभ पहुंचाएंगे, लेकिन यहां पर बैठे मंगल स्वास्थ्य से संबंधित थोड़ी समस्या खड़ी करेंगे। आपके अंदर मैं पुनः कहूंगा कि यह भाव भी आध्यात्म का है, कॉमन सेंस का है, तो कहीं निर्णय जल्दबाजी में ना हो जाए। शुक्र के साथ संबंध देख लेने की आवश्यकता अवश्य है कि शुक्र के साथ इनकी तात्कालिक मित्रता यहां पर बन रही है कि नहीं। तात्कालिक मित्रता बन रही हो तब तो फिर कोई चिंता नहीं। जैसा कि मैंने कहा, आय भाव को देखेंगे, धन के लिए आपको जीवन पर्यंत नहीं सोचना, धन को देखेंगे तो धन के लिए नहीं सोचना, और पराक्रमी तो आपको ये बना ही देंगे। यानी यहां पर बैठ करके मंगल आपको लाभ देंगे, लेकिन शुक्र के साथ आपको इनकी तात्कालिक मैत्री देखनी है। क्यों? क्योंकि मंगल भी विच्छेदात्मक ग्रहों में से एक ही हैं, इनकी दृष्टि भी उस भाव में विच्छेद उत्पन्न कर देती है। तो यहां पर अगर वो कमजोर होकर के बैठे तो आय में विच्छेद करेंगे, धन में, पराक्रम में, छोटे भाई बहन से विच्छेद कराएंगे तो वो विच्छेद करा देंगे। भाग्य भाव में आ जाइए, बुध के साथ अगर तात्कालिक मैत्री है तो सप्तमेश होकर के जाकर के भाग्य भाव में बैठे हैं, अतः जातक का विवाह के बाद भाग्योदय होना तय है। यहां बैठे मंगल अपनी चौथी दृष्टि से व्यय भाव, पराक्रम और सुख पर उच्च दृष्टि डालेंगे, अतः यह बहुत श्रेष्ठ है। बुध के साथ अगर तात्कालिक मैत्री हो जाए तो जातक धर्म में व्यय करेगा और उसी व्यय से अपना विकास करेगा। पराक्रम पर दृष्टि, स्वपने पराक्रम से अपने भाग्य का निर्माता होगा और चौथी दृष्टि सात आठवीं दृष्टि चौथे भाव पर पड़ रही है, अतः भूमि भवन वाहन का सुख पर्याप्त मात्रा में जीवन काल में मिल जाएगा। जातक अत्यंत bhagywan हो जाएगा और विवाह के बाद भाग्य जातक का जबरदस्त साथ देने लगेगा। कुंडली के दसम भाव में जहां मंगल दिग्बली अति विशिष्ट कारक होते हैं, यहां पर इस लग्न में नीच राशि में हो जाएंगे। और अगर इनका नीच भंग, क्योंकि 28 अंश तक नीच के होते हैं, इनका नीच भंग नहीं हुआ तो समस्या हो जाएगी। नीच भंग कैसे होगा? तो मंगल चंद्रमा के साथ हो या चंद्रमा यहां पर बैठे हो, चंद्रमा की दृष्टि मंगल पर पड़ रही हो तो नीच भंग हो जाएगा। चूंकि इस राशि में कर्क राशि है, ये 28 अंश तक ये नीच के होते हैं, बचा दो अंश 29 और 30, उस अवस्था में अगर 28 अंश के ऊपर हैं तो ये बाल अवस्था में होंगे, ये बाल अवस्था में होंगे। तो बाल अवस्थागत मंगल नीच से तो बाहर होंगे 28 अंश के ऊपर, लेकिन फिर भी कमजोर होंगे, तो रिजल्ट देने में बहुत ज्यादा सक्षम नहीं होंगे। इनका लाभ तभी है जब नीच भंग हो जाए। नीच भंग होने की अवस्था में ये आपको सब कुछ दे देंगे, क्योंकि यहां बैठ करके उनकी चौथी दृष्टि नीच भंग होने की अवस्था में नीच भंग नहीं होता तो फिर चौथी दृष्टि लग्न पर पड़ेगी। अपने जल्दबाजी के कारण, पिता से मतभेद करने के कारण, अपने क्रोध के कारण आप हर दिन दूसरों को शत्रु बनाते फिरेंगे। और मंगल की उच्च की दृष्टि भूमि भवन सुख पर पड़ेगी, लेकिन जहां आपके अंदर क्रोध है, जल्दबाजी है, गलत निर्णय कई बार आप ले लेते हैं, इसी के चलते आपको नुकसान कर लेंगे, घर में संबंध खराब कराएंगे, कलह कराएंगे, घर में आपके जाने के बाद से कलह बढ़ जाएगी। मंगल की आठवीं दृष्टि ज्ञान पर पड़ रही है, ज्ञान से भी विच्छेद करा देंगे। लेकिन नीच भंग हो रहा हो तो ये कई बातें कम होंगी, यानी परेशानी कम होगी, क्रोध, अधैर्यता आपके अंदर तब भी होगा, मां के साथ संबंध खराब कराना तब भी होगा, ज्ञान का इस्तेमाल जल्दबाजी में आप कई बार नहीं करेंगे तब भी होगा, लेकिन अगर उनका नीच भंग होता हो तो बहुत हद तक रिजल्ट में अंतर आएगा और आप केवल नुकसान नहीं पाएंगे, वरन चूंकि यहां पर अति विशिष्ट कारक होने के कारण आपको वो लाभ भी करा देंगे। यानी अगर परेशानी शुरुआत में आई तो बाद में ठीक, अगर शुरुआत में अच्छा रहा तो बाद में कष्ट अवश्य कराएंगे। यहां आ जाइए कुंडली के प्रॉफिट हाउस में, यहां पर मंगल सर्वाधिक श्रेष्ठतम होंगे, सूर्य की राशि में बैठे हुए हैं और सूर्य की राशि में बैठ करके ये जबरदस्त लाभ देने वाले हैं। जीवन पर्यंत पैसे की कमी नहीं होगी। फिर कहूंगा, सरकार से जुड़ करके कंस्ट्रक्शन इत्यादि का काम करके कोई भी ऐसा काम करे जिससे सरकार से जुड़ा रहे, जुड़े रहे आप, और वो काम करके आप अपने जीवन काल में खूब धन लाभ कमाएंगे, क्योंकि लाभ भाव में बैठ करके वो धन भाव को देखेंगे, अपनी ही राशि को देखेंगे। इसके बाद ज्ञान भाव और ऋण भाव को देखेंगे। तो यहां पर बैठे मंगल के लिए कहूंगा कि ऋण लेने की आवश्यकता पड़ती है, ऋण ले लीजिए, ऋण आपके लिए नुकसानदेह नहीं होने वाला है। यहां पर बैठे मंगल रिजल्ट करने वाले होंगे, धन की कमी कभी नहीं होगी। उनकी सातवीं दृष्टि जो संतान भाव पर पड़ेगी तो संतान से संबंधित, चूंकि शत्रु राशि पर दृष्टि पड़ रही है, लेकिन वो बहुत बलवान है, अतः अगर कष्ट दिए भी तो बाद में आपको अच्छा रिजल्ट देंगे। वहां पर मंगल आपकी कुंडली में देखा जाए तो अपने ही राशि से नवम पंचम का मूल त्रिकोण राशि से नवम पंचम का संबंध बना रहे हैं, सो अत्यंत श्रेष्ठ लाभ देने वाले सिद्ध हो जाएंगे। शत्रु राशि, शत्रु भाव पर दृष्टि पड़ने के कारण वो आपके लिए शत्रुहंता आपको बनाएंगे, शत्रु आए भी तो आपको कभी नुकसान नहीं कर पाएंगे। आ जाइए कुंडली के बारहवें भाव में। अब ये मंगल सप्तमेश होकर के जाकर के कुंडली में बैठे हैं कहां पर, तो बारहवें भाव में। निश्चय ही अपने घर से छठवें आठवें का संबंध बना रहे हैं, षडाष्टक योग है। और यहां पर मैं आपको बता दूं कि बैठे मंगल परेशानी खड़ा कर सकते हैं, समस्या खड़ा कर सकते हैं, व्यय की वृद्धि, दाम्पत्य जीवन को तहस नहस, कोर्ट कचहरी का चक्कर, क्योंकि मांगलिक आप तब भी बन रहे हैं और दाम्पत्य जीवन को खराब करने का कोई भी अवसर नहीं छोड़ेंगे। हालांकि पराक्रम भाव पर उनकी चौथी दृष्टि है और पराक्रम भाव पर गुरु की जो राशि है चौथी दृष्टि होने के कारण आप पराक्रमी होंगे, लेकिन जिद्दी होंगे, गुस्सैल होंगे और कुछ मामलों में तो आलसी भी हो जाएंगे, अपने मन के करने वाले बन जाएंगे, किसी की बात नहीं सुनेंगे। इस पर आपको कंट्रोल करना होगा। कई कई बार कहूंगा कि पत्नी का स्वभाव भी जिद्दी वाला होगा, लेकिन प्रयास करिए कि मिला करके आप चल सकें, मिला करके चलेंगे अच्छा रहेगा। यहां बैठे मंगल अपनी सातवीं दृष्टि डालेंगे यहां, यानी ऋण, रोग और रिपु भाव पर। अतः इस भाव से संबंधित समस्याएं तो आएंगी। अब यह तय आपको करना है कि समस्या किस तरह की लेकर के आ रहे हैं। शत्रु पालेंगे तो कोर्ट कचहरी में पैसा जाएगा, रोग हुआ तो दवा में पैसा जाएगा, ऋण हुआ तो घबराने की बात नहीं, ऋण में पैसे जाते रहेंगे। बस यही समस्या आपकी शिकायत रहेगी कि पैसा कमाता हूं, पैसे आते हैं, पर टिकता एक पैसा नहीं, तो यह समस्या आपको होगी। सप्तम भाव पत्नी की पत्नी के घर पर दृष्टि, चूंकि अपने ही घर को देखेंगे, अतः अगर आपने सामंजस्य बना लिया तो कम से कम दाम्पत्य टूटेगा नहीं, दाम्पत्य विच्छेद नहीं होगा, वहां समस्या नहीं आएगी, सामंजस्य से चल जाएगा। ये आपके ऊपर है कि कैसे आप अपने दाम्पत्य जीवन को मिला जुला करके सामंजस्य पूर्वक चलाते हैं, क्योंकि मंगल की दृष्टि पराक्रम भाव पर है, सो बहुत श्रेष्ठ है, आप पराक्रमी हैं, लेकिन जरा सा भटकाव और बर्बादी। क्यों? क्योंकि ये बारहवां घर कोर्ट कचहरी भाव का भी है, सो कई तरह की समस्याओं में डाल देगा। अतः अपने चरित्र को बहुत मजबूत करके रखिएगा। तो प्रिय दर्शकों, हमने जाना तुला लग्न के बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को। अब आप यदि तुला लग्न के हैं, मंगल आपकी कुंडली में धन भाव में बैठे हैं, पराक्रम में बैठे हैं, सुख में बैठे हैं, इसके बाद सप्तम में बैठे हैं, और फिर कहूंगा कि अगर नीच भंग हो रहा है तो दसम में भी बैठे हैं, एकादश में बैठे हैं, तो आप मंगल का रत्न मूंगा धारण कर लीजिए। बुध के साथ अगर वो बुध की राशि में बैठे हैं और बुध के साथ तात्कालिक मैत्री उनकी बन रही है तो भी कहूंगा कि आप मूंगा धारण कर लीजिए। यानी कि इतने भावों में उनकी प्लेसमेंट हो और उस भाव के भावेश के साथ तात्कालिक मैत्री हो तो इस लग्न में अकारक होने के बावजूद वो आपको श्रेष्ठ लाभ देने में सक्षम है। तो प्रिय दर्शकों, आज हमने तुला लग्न के बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को जाना। कल हम वृश्चिक लग्न के बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को जानेंगे। मंगल की यह दूसरी राशि है। जाते जाते बारी है प्रश्न की, पूछ लेता हूं आप सब उसे, बताइए कि जन्म कुंडली में शुक्र सूर्य के कितना करीब, कितने अंश की दूरी पर, सूर्य से शुक्र की दूरी कितने अंश तक की होती है जब शुक्र अस्त हो जाते हैं, यानी कि शुक्र और सूर्य के बीच कितने डिग्री की दूरी होनी चाहिए कि शुक्र अस्त न हो, अथवा यह बता दीजिए कि कितने अंश तक पहुंचते हैं तो वो अस्त हो जाते हैं, यानी उनके बीच का गैप कितना रह जाता है जब वो अस्त हो जाते हैं।
आशा करता हूं मैंने पूर्व में आप लोगों को बता रखा है इस विषय को, जिन लोगों ने देखा है वो जानते हैं। तो आज के कमेंट में इस सवाल का जवाब देना न भूलिए। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।